Hello everyone, welcome to this channel. सर्दियाँ आए, तिल और गुड़ की गज्जक ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कई दिन से मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि तुम कब बनाओगी, तो मैंने सोचा चलिए आज बना ही लेते हैं तिल वाली गज्जक। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और झटपट से बनकर तैयार भी हो जाएगी। बहुत ही मिनटों सेकंडों में ये बनकर तैयार होती है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छी नहीं लगती है तो प्लीज़ डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन अपना रिस्पॉन्स हमें ज़रूर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। किसी भी रेसिपी को अच्छा बनाने के लिए सबसे ध्यान देने वाली चीज़ है क्वांटिटी। अगर क्वालिटी अच्छी चाहते हैं तो क्वांटिटी पे फोकस करना ज़रूरी है। तो हमने लिया है ढाई सौ ग्राम गुड़, उसको एक नाइफ़ की हेल्प से बारीक बारीक पीसेस में कट कर लिया है। अब लेंगे एक कढ़ाई और ये सारा गुड़ हम इस कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। गैस को चलाएंगे, गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप के जितना पानी और इसको बड़े अच्छे से मेल्ट होने देंगे। इस बीच हम इसमें करछी चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे नहीं चिपके। और यहाँ पर अगर गैस का फ्लेम हाई रखा तो गुड़ नीचे चिपक सकता है, जिससे इसमें जलने की स्मेल आ सकती है। तो इसको बनाने में तो दस पाँच मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन पूरा टाइम आपको रेसिपी पर ही फोकस रखना होगा, इसलिए बहुत अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये जो हम गुड़ की चाशनी बनाने वाले हैं इसमें लगभग तीन से चार मिनट का टाइम आराम से लग जाएगा गैस का फ्लेम मीडियम पर रखते हुए। जिस तरह से हम ये तिल वाली गज्जक बनाकर तैयार कर रहे हैं, बिल्कुल उसी तरीके से मूंगफली वाली गज्जक भी बनाकर तैयार करी जा सकती है। ये देखिए, देखते ही देखते गुड़ में आने लगा है उबाल। इसमें स्पैचुला को चला देंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये थोड़ा कम भी होना शुरू हो गया है। जब तक हम इस करछी को घुमाएंगे, और मैं आपको अभी उठा के दिखाती हूँ, इस पर ना दो से तीन तार आ जाएंगे, या यूँ कहें ये जो हमने चाशनी बनाई है ये करछी पर आराम से रुकने लगेगी। अभी देखिए ये सारी स्लिप हो जा रही है, तो अभी ये परफेक्ट नहीं है। कुछ ही देर में आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर किस तरीके का हो चुका है और ये काफ़ी ज़्यादा स्टिकी होना शुरू हो गई है। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये परफेक्ट है गज्जक बनाने के लिए? तो इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में थोड़ा सा पानी भर के उसे रख दीजिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए, या फिर फ्रीजर में भी रख सकते हैं। बोल अगर कांच का हो तो और भी ज़्यादा बेटर है। अब मैंने यहाँ पर ठंडा पानी ले लिया है। थोड़ी सी चाशनी को मैं इसमें डाल के देखूंगी, अगर ये इसमें जमना शुरू हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है तिल को इस चाशनी में मिक्स करने का। अगर ये नहीं जमती है या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है अभी अच्छे से नहीं बन पाएगा। अगर आप बनाना चाहते हैं लड्डू तो आप थोड़ा सा सॉफ्ट भी रख सकते हैं। तो हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के जितना घी। इस पे एक प्यारी सी साइन लाने के लिए आप घी को टोटली अवॉइड भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ऐड करूँगी दो से तीन पिंच के जितना खाने वाला सोडा यानी कि बेकिंग पाउडर, इसको थोड़ा सा सॉफ्ट बनाने के लिए।
आप इसको भी चाहें तो डाल सकते हैं या फिर अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रंच वाली पसंद है तो उसको अवॉइड भी कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ पे भी हैं बच्चे या बूढ़े जिन्हें चबाने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है तो आप इसको थोड़ा सा सोडा डालकर बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ मूंगफली। मूंगफली को मैंने बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इसका एक पाउडर बनके तैयार हो चुका है। अगर आपके पास में भुनी हुई मूंगफली है तो आप उनको डायरेक्ट छिलका उतार के ग्राइंड कर सकते हैं। अगर कच्ची मूंगफली है तो आप उनको गैस का फ्लेम लो रखते हुए दो से चार मिनट भूनने के बाद छिलका उतार कर ही ग्राइंड करें। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं ढाई सौ ग्राम तिल। क्वांटिटी आप याद रखिए, ढाई सौ ग्राम तिल और ढाई सौ ग्राम गुड़ का ही हमने यूज़ किया है। मेरे पास यहाँ थी पचास से साठ ग्राम मूंगफली, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। आप टोटली तिल के साथ भी बना सकते हैं, मूंगफली के साथ भी बना सकते हैं। अब तिल को इसमें डालने के बाद बहुत अच्छे से करेंगे मिक्स। आप देख सकते हैं ये गुड़ कितना फूला फूला हो गया है थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ऐड करने के बाद में। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होने वाली है। बच्चे और बूढ़े जो भी इसको खाएंगे ये होठों से फोड़ने वाली बनेगी। कहते हैं ना कि इतनी सॉफ्ट है कि होठों से भी फूट जाए, बस इसी तरह की ये बनकर तैयार हो जाएगी। अब इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर अपने हाथों को थोड़ा जल्दी जल्दी चलाना, नहीं तो ये जमना शुरू हो जाएगी कढ़ाई के अंदर ही। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। इसको छोड़ो और जिस बर्तन में आपको ये डालनी है उसको पकड़ो। इसमें लगा लो थोड़ा सा घी या फिर ऑयल। मैं यहाँ पर घी का यूज़ कर रही हूँ और बहुत अच्छे से इसको हम ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से। इसको हमें फटाफट करना है या फिर आप किसी की हेल्प भी ले सकते हैं इस प्लेट को ग्रीस करने के लिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी से जमना शुरू हो जाती है, क्योंकि ठंड भी है और ये गुड़ भी है तो बहुत जल्दी से ये थिक होती चली जाती है। अब इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे इस प्लेट में। आप देखिए काफ़ी अच्छे से ये अभी कढ़ाई में ही सेट होने वाली थी। इसको फटाफट से हमें इसमें ट्रांसफ़र कर लेना है और इसको सेट कर लेना है। जैसे ही आप स्पैचुला इसके ऊपर लगाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा चिपकने लगेगी। तो जितना भी कढ़ाई के अंदर बैटर है उस सबको इसमें निकाल देंगे एक स्पून की हेल्प से। इस स्पैचुला के ऊपर जितना लगा है उसको भी साइड में निकाल देंगे बिल्कुल इस तरीके से। और अब जल्दी से इस प्लेट को हमें टैप करना है नीचे ताकि ये बहुत अच्छे से चारों तरफ इक्वली सेट हो जाए। मोटा पतला आप इसको अपने पसंद के अनुसार बना सकते हैं। अगर आपको ये बनानी है बहुत बारीक बारीक पपड़ी के जैसे तो आप इसको और बड़े बर्तन में फैला सकते हैं। मैं इसको थोड़ा थिक ही बनाकर तैयार करूँगी, जैसे बर्फ़ी का पीस बनाते हैं बिल्कुल उस तरीके से। तो इसको इस तरीके से साइडों में करते हुए अच्छे से प्लेट में फैला लेना है। बहुत जल्दी जल्दी करना है क्योंकि ये जमने ना पाए। अब इसके बाद में मैंने लिया है एक मेजरिंग कप। इस इसके सरफेस पर मैं लगा लूँगी थोड़ा सा घी और इसको अच्छे से ऊपर से इस तरह से स्प्रेड कर दूँगी चारों तरफ।
ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जिसकी सरफेस एकदम से फ्लैट हो। इस तरह से करने के बाद में इसके ऊपर आ जाएगी एक बहुत प्यारी शाइन जो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। इसको गरम-गरम ही हमें इस तरह से स्प्रेड कर देना है। आप चाहें तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं ये स्टेप। इसको मैं शाइनी बनाने के लिए ये स्टेप कर रही हूँ। जब बर्तन में इसे डाले हुए चार से पाँच मिनट हो जाएंगे और ये थोड़ी थिक हो जाएगी या यूँ कहें थोड़ी सेट होना शुरू हो जाएगी, तब हम इसमें लगा देंगे कट, क्योंकि जब ये प्रॉपर जम जाएगी तब इसमें कट लगाना इम्पॉसिबल के जैसा होता है, तो इसलिए इसमें पहले ही हमें कट लगाना है। लेना है कोई भी शार्प सा नाइफ़ और इसको इस तरह से हमें काट लेना है। अगर अभी कट लगा देंगे तो बाद में इसे काटने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होने वाली है। तिल की गज्जक में कट लगाना बड़ा आसान होता है, लेकिन अगर आप बना रहे हैं मूंगफली की गज्जक तो उसमें कट लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि मूंगफली साथ के साथ कटती है, तो इसलिए थोड़ा सा उसमें टाइट चाकू चलता है। इसी तरह से इसमें अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कट लगा लेने हैं, जितने भी बड़े आप पीस बनाना चाहते हैं या फिर छोटे बनाना चाहते हैं, दोनों तरफ से इक्वली कट लगाने के बाद में अब इसको रख देंगे कम से कम दस मिनट के लिए। और दस मिनट के बाद जैसे ही आप चेक करेंगे तो ये प्रॉपर सेट हो चुकी होगी। ये देखिए ये बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसके पीसेस कट करेंगे। एक नाइफ़ से हमने फिर इस तरह से हल्का हल्का इसको चला लेना है ताकि बहुत अच्छे से पीसेस अलग हो जाएं। अगर आप ये प्रोसेस नहीं करेंगे तो आपके पीसेस उतरने मुश्किल हो जाएंगे, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है। और अगर आपने भी मेरी तरह प्लेट के नीचे लगाया है घी, तो आप इसको तीस चालीस सेकंड के लिए गैस का फ्लेम ऑन करके उसके ऊपर रख दीजिए और प्लेट को चारों तरफ घुमा दीजिए। इससे क्या होगा, नीचे जो घी लगा होगा वो मेल्ट हो जाएगा और ये पीसेस बहुत आराम से निकल जाएंगे। ये देखिए जैसे हमारी इस गज्जक का निकल कर तैयार हुआ है। अब इसको हम निकाल देंगे, साइड प्लेट्स में रखते जाएंगे। और एक चीज़ ध्यान रखने वाली ये है कि इन पीसेस को अभी हमें एक दूसरे के ऊपर नहीं रखना है, नहीं तो अभी गज्जक थोड़ी सी गर्म है तो ये आपस में चिपक जाएंगे। पीस को एकदम से खिला खिला करके अलग-अलग रखना है। ये देखिए बड़ी ही आसानी से सभी पीस आपके सामने मैं इसके इस तरह से कट कर रही हूँ। ये बनकर तैयार हो चुकी है। अभी मैं आपको इसको तोड़ कर भी दिखाऊंगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी बनकर तैयार हुई है। अभी ये थोड़ी गर्म भी है, जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी बहुत ज़्यादा क्रंची होती जाएगी। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी तिल वाली गज्जक हमने घर पर बनाकर तैयार कर ली है। आप भी बिल्कुल इस तरीके से इसको बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.